नमस्कार, आप सभी anganwadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं poshan tracker ऐप के बारे में, जिसमें कि poshan tracker ऐप में प्रोफाइल अपडेट कैसे करेंगे, प्रोफाइल अपडेट करते समय क्या हमें फिर से otp की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। जैसे कि जो नया वाला अपडेट आया है जिसमें कि सभी लाभार्थियों का फ़ोन verify करना है, और फ़ोन verify करने के बाद अगर हम लोग मान लीजिए किसी लाभार्थी का आ, प्रोफाइल अपडेट करना है या कुछ भी चेंज करना है तो क्या हमें फिर से otp की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन का बटन भी ज़रूर सेलेक्ट कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो जैसे कि मान लीजिए कि हमने किसी लाभार्थी का फ़ोन नंबर verify कर दिया है। जैसे कि मैं आपको इस लाभार्थी का कैटेगरी ओपन करके दिखा दे रहा हूँ। जैसे कि हमने यहाँ पे इस लाभार्थी का फ़ोन नंबर और आधार नंबर, आधार फ़ोन और आधार दोनों verify कर लिया है। तो अब इस लाभार्थी के प्रोफाइल अपडेट में चल के देखेंगे कि हम अगर इसमें कुछ चेंज करना चाहें तो कर पाएंगे या नहीं। और मान लीजिए कि अगर अदर कोई लाभार्थी है जिसका हमने इस लाभार्थी का फ़ोन नंबर verify नहीं किया है और यहाँ पे हम इसको प्रोफाइल अपडेट में जाके कुछ चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कर पाएंगे। जैसे कि एक बात यहाँ पे आप लोग समझ लीजिएगा, देखिए हमने यहाँ पे आधार verify कर लिया है तो आधार में आप कुछ भी छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। अब उसके बाद रहा जो पति का नाम और मोबाइल नंबर और जन्म की तारीख और जो बच्चे हैं उसको चेंज करना चाहते हैं, मेल से फीमेल या गलती से मेल से फीमेल हो गया है तो उसको आप कैसे कर पाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं सिर्फ यहाँ पे ये जो बच्चे का शिशु लिंग है उसको मैं यहाँ पे फीमेल से मेल में करके देख रहा हूँ, देख रहा हूँ कि यहाँ पे otp verification मांग रहा है या नहीं। तो चलिए यहाँ पे इसको मेल में सिलेक्ट करके यहाँ पे सबमिट कर देते हैं। जैसे ही सबमिट करेंगे देखिए यहाँ पे otp का ऑप्शन आ गया है। यानी कि आपको एक बार जो भी लाभार्थी हैं उनका otp verification करना होगा। जैसे कि प्रोफाइल अपडेट में जाकर करें या फिर आप जो यहाँ से फो, फ़ोन verify का ऑप्शन है यहाँ से जाकर करें। कहने का मतलब है कि आपको एक बार verify करना ही पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए हमने यहाँ पे आ, इस लाभार्थी का फ़ोन verify कर दिया है और फ़ोन verify करने के बाद अगर इसमें कुछ चेंज करना चाहते हैं तो उसको हम कैसे करेंगे।
तो देखिए यहाँ पे फ़ोन वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे गलती से इस इस बच्चे का जो लिंग है वो फीमेल में चला गया है। अब हमको क्या करना है, इसको मेल में सही करना है। तो इसको मेल पे सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे सबमिट करेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या दिखा रहा है, रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हुई। यानी कि आपने एक बार किसी लाभार्थी का फ़ोन अपडेट कर लिया है तो उसके बाद आप प्रोफाइल अपडेट में जाकर जितनी बार चाहें उतना बार उसको चेंज कर सकते हैं। और जैसे ही आप चेंज कीजिएगा तो यहाँ से आपका जो आधार, आपने जो आधार डाला है यहाँ पे इन प्रोग्र-, इन प्रोग्रेस दिखाएगा। तो इसमें आपको घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे ये थोड़े देर के बाद ऑटोमेटिक verify लिख के आ जाएगा। चलिए फिर अदर कोई लाभार्थी है, जैसे कि हमने यहाँ पे इस बच्चे का जो ज़ीरो से सिक्स मंथ का जो बच्चा है उसमें भी फ़ोन verify का ऑप्शन होता है। तो देखिए हमने यहाँ पे दो बच्चों का फ़ोन verify किया है, एक ऊपर है और एक नीचे है। यानी कि जब इसका डिटेल्स भरे थे उस समय इसका फ़ोन verify कर लिए हैं, यानी कि इसके माता-पिता का फ़ोन verify कर लिए हैं। तो अगर इसमें कुछ चेंज करना चाहते हैं तो हम लोग आसानी से प्रोफाइल अपडेट में जाकर नाम या डेट ऑफ बर्थ कुछ भी चेंज करना चाहें तो यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा चेंज करके दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे जैसे कि पिता का नाम में या भी है तो हम इसको यहाँ पे डब्लू कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पे हम सबमिट कर देते हैं। जैसे ही सबमिट करेंगे तो देखिए इसमें भी आपको फ़ोन वेरिफिकेशन करने का ऑप्शन नहीं मांगेगा। तो देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे उसका प्रोफाइल अपडेट किया लेकिन फ़ोन वेरिफिकेशन का ऑप्शन नहीं मांगा। यानी कि एक बार आपको सभी लाभार्थियों का फ़ोन verify कर लेना है। फ़ोन verify कर लेंगे तो उसके बाद आपको otp की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो क्या आपको इसके पहले ये अपडेट पता था? और नहीं पता था तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो जो भी लाभार्थी हैं आपको इस प्रकार से देख लेंगे कि जिनका verify नहीं हुआ है फ़ोन, उनको उनका फ़ोन verify कर लेंगे और उसके बाद अगर कुछ चेंज करना चाहते हैं तो इसमें आसानी से कर पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ जानकारी मिल गया होगा। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।